यह परक्युपैन के नेडर से हुए बाई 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 वह ओंदे कुछ दीख रहा है लाल है कहाँ कहाँ वह ऑ में सामने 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 सिद्फा गुब qué अरे बढ़व्व एसा कुछ नहीं है दीको देखो लिलन पर अमरे जो आगे हम आग जलाने के कोशित करते हैं, अगर कोई जानवर होगा तो आग से भागेगा, ठीक है, ठीक है, हम परने लक्री ढूनते हैं हलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे आज के ने ब्लोग में, मैं जिस जगे पर खड़ा हूँ, एक्जेकली यहां से आपको कुछ सिमिलारिटी दिख रही होगी, जो मैंने पिछला वीडियो बनाया था, कालारूस का, आज मैं आया हूँ, एक बेहतरिन से जगा एक्स्प्लोर करने के लिए और इस बार पूरी तैयारी के साथ आया हूँ, अगर आपने मेरी पिछली वीडियो देखी होगी, कालारूस केव की, तो आपको पता चलोगा कितना इस्ट्रगल किया था हमने वहाँ पर अंदर जाने के लिए और अंदर से फिर रिटरन आ गये थे, काहा जाता है कि कालारूस केव रशिया तक जाता है, और इसी तरज़ पर यहां के केव के लिए काहा जाता है, आप यह देख रहे होंगे दरवाजे, साथ दरवाजे, इसे सदबरन, जो कालारूस में मैं ने दिखाय था सदबरन केव को एक्स्प्लोर करने वाले हैं इसे कहते हैं बंजुवा केव और इस केव की भी कहानिया है जिसमें से एक सबसे जारे पॉपुलर है कि ये केव कर रस्ता चायना तक जाता है और भी बहुत सारी कहानिया है जैसे के कहते हैं कि इस केव से जो गया वो बापस नहीं आया औ मेरे साथ स्वाक है पिछली वार आपको पता होगा कितना हमने स्ट्रगल किया था तो उस स्ट्रगल को ध्यान में रखते हुए इस बार हम कुछ तैयारी के साथ आए इस बार हमने एक के बदले दो फ्लेश लाइट लिया है क्योंकि अंदर अंधेरा होता है और इन केस अगर एक लाइट खराब हो गए तो फिर आप वापस भी नहीं आ पाऊगे इतना अंधेरा होता है मोईल के जो टॉच के रोस्मी होती है वो सफिसेंट नहीं होती है उससे आप चल भी नहीं पाऊगे काला रूस केप से सबक लेती हुए हमने अपनी त्यारी पूरी कर लिए इस कर दो चलते हैं के अंदर के अंदर आप लेको अपनिंग के पास कुछ बाल है मुझे लगता बकरे के हैं या भेड के कुछ भी है ऐसा ही जैसे ही अंदर आते है तो पीर अंधेरा हो लगा है हमने यहाँ पर अपने फ्रस्ट लएट को ओन कर दिया है तो जैसे ही थेवक थे सबल होते हैं कि रायट कंपर्टेबली बडा सा है लास्ट टाइम एकराओ कलारू से खेव तो कहीं सारे बाशी सारह हमें थना है कि विइन द्राइप उस पारें परन पीपि आ इस खेव कंपちゃ के 해म कलारस सक्वास, लास्क है कवाओं, सारह यहां कि एक रस्ता इधर लेप से जाता है और एक रस्ता राइट को जाता है राइट में जो रस्ता है काफी बड़ा रस्ता है तो हम एजुम कर रहे हैं कि यही रस्ता है जो आगे के तरफ जाता है तो हमने इस रस्ते को ही लिया यहां से इदर कुछ-कुछ छोटे-छोटे टनल्स है पर वो बंद सारे के सारे पर इस केव का श्ट्रॉक्चर शांदार है अगें यहां से दो रस्ता यह बंद है यह अभी तक जितने भी रस्ता मिले हमें लेप का सारा बंद है और राइट का सारा खुला है जाइन वाला है क्या पता चाइना है यह जापान है रस्या कोई बात ओ बंद कर लो तॉस को नीचे रखने हैं ओ मैं गॉड हो यह एक दो तीन चार पांच छे चमगारों में पैनिक हो गया है और इन्हों ने हमारे पे तुरह से हमला कर दिया अगर आगर जाने का रस्ता तो कुछ भी समझ में नहीं अगर आपको सामने दिख रहा होगा मैंने टॉल्स के रोशनी को किया है वहां पर आगे जाके तो बंद दिख रहा है इस तरह से रस्ता क्लोज है लेकिन डौनवर्ट्स कुछ खाई दिख रहा है अब हमें पता नहीं के है कहां पर तो हम थोड़ा सा अंदर जाते हैं अंद अगर अब देखो अब रस्ता आपको दिख रहा यहां प्रोच जो लाइट हमें और बिल्कुल भी रस्ता नहीं थोड़ा सा और आगे चलते वगि पिल्गbladr बिल्गल दिख जाएगा की हैब हेवी नयी canvas चा था बाई मृन्स दू नहीं सोचा था किस मेर्म आके इसी जग आप देख लो थोड़ा सागया हूं अ बिल्कुल क्रॉल करना पर रहा है अब तो करना है कैसे करेंगे अब देखो यह रस्ता यहां पर कुछ पत्तर गिरे रहे हैं रहे हैं या रखे वे समझ में नहीं है पर रस्ता यहां से बंद है और नीचे अगर दीख रहोगा तो मैं यहां तक आगे यहां पर तो रस्ता बंद है आपको दिख रहोगा और नीचे करता हो तो भी रस्ता बंद है तो यह रस्ता बंद है अब मुझे लगता है कि जो लेप्ट में रस्ता था उसी रस्ते से जाना होगा क्योंकि यह रस्ता आगे बिल्कुल यह बंद है हम 50 म तो हम यहां से लेफ्ट वाला रस्ता लेंगे पहले चेलो इसपार्क , पत्थर थोड़ी नुखिले हैं चैलो तो इसपार्क हम लोग इस रस्ता से गहेंती ना Дो यह बंद है , तो आप मुझे लगता है इस रस्ता से चलना होगा पर यह बहुत छोटा रस्ता है यार अब इस देख से यार यह वह वहां से यह वहां से लेकिन वह तो पूरा बंद है इस रस्ते से जाना होगा तो यह देखो आप क्या स्रांदार बनावाटा ऐसा लग रहा है कोब्रा स्कीन क्या पैसिनेटिंग जबर्दास्त है बैट्स में भगदर मच गई है कि देख लो एक लाइन से कितने सारे चमगादन आ रहे आजा आजा अब चले अंदर के तरफ थोड़ा रस्ता संक्रा है आप देख रहे हैं इस पत्थर से इधर भी और फिर बिल्कुल दो से रहे पिटका रस्ता है रहे हैं चमगादनों की बहुत दिख रहे होगे आपको एक दोने कैस आ रहे हैं वह अंदर कुछ दिख रहा है लाल का वह सामन सामने सिधा देख और इसा कुछ नहीं है देखो देमेर जा रहा हूं अगे अरे बाइए डर मत भाई कुछ नहीं है अगर कोई जानवर होगा तो आग से भागेगा ठीक है रहे हम पर लक्री रूणते है लैटर है अपने पार ठीक है मांचेज भी है कप्ला है ठीक है रुमाल है रुमाल को यूज कर लेंगे तो सबसे पहले लकडी ढूनते हैं कहां मिलता है लकडी मिल गई है ठीक है चलो भाई लकडी मिल गए चलो अब इसका बना बना इस फाग भाई पैनिक कर गया और बनता भी क्यों कि हम इतने अंधेरे में हैं बिल्कुल हम किसी को नहीं जानते हैं ना किसी को आवाज दे सकते हैं और यहां पर उसे मैंने नहीं देखा लेकि यह कहरा अंदर कुछ दिखाई पड़ा है तो हम ना कुछ सेफ्टी परपस के लिए हमने इखटा किया है और यह हमने आग जलाया है और मसाल लेके हम आगे की तरफ चलेंगे अब यह कभी अइसा नहीं सोचा था कि कश्मीर में ब्लॉग बनाते बनाते ऐसी जगों को भी एक्स्प्रोर करने लग जाओंगा जहां तक नॉर्मल इंसान के तो आने के बस की बात है नहीं विता ओट एक्विपमेंट्स तो आप आहीं नहीं सकते हैं पहले तो पता नहीं है लोग और हमारे मिंदर आपको दिखी रहा होगा हिम्मत है तो हम आगे के तरफ जाएंगे आगे थोड़ा हमें जैसा इस वाक नहीं बताया कुछ दिखा है इस वह से हमने आग जला लिया हम थोड़ा इंतजार कर रहे हैं कि यह उपर का जो लेयर है जल जाए वह फिर हम अंदर च मैं बीच में कभी अपनी वीडियो में जिनरली रिक्वेस्ट नहीं करता हूं चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए पर आज करना हूं बाई क्योंकि रिस्क हम ले रहे हैं इतनी मेनत करके आ रहे हम दोनों और आपका सपोर्ट चाहिए चलें चलो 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 आग से भागे देखो तो रस्ता है कि नहीं हम लोग आगे तो जा रहे है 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 मैंने पहले इस वाक कोई भेजा यह दो कि उसके पास ही आग है कि अच्छा पार कि अच्छा पार कि अच्छा रस्ता ने यह दो आज अच्छा पार में तोड़ा संक्रा रस्ता तो और कैसे भी कर के आजा कि अज़ा कि दूम्हीं आगे चलो चलो कि अच्छा आपको दिख रहोगा कितना संक्रा रस्ता है इस पाक इसमें फिट हो गया है मैं थोड़ा इस पाक से हेल दी हूँ तो मुझे चलने में थोड़ी सी दिक्कत हो रही है आगे डर लग गया है चलो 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 आगे चलो कोई बात नहीं कि अधर रस्ता भी याद अखना वह इस ने कि भूंगे ने तो रुख है क्या नहीं कुछ भी कुछ बीने कोई बात रोको नोग क्या करेंगे जहां पर भी जाएंगे दो दो पत्तर रहतें कि एक कोपर धिक है यहां पर एक ठोड़ी से प्रॉड़ी सी प्रोलम हो गई है अ तो हम क्या कर रहे हैं एक पत्थर इस तरह से निसान बना दिया है वह फॉलो करें कि अगर आपको देख रहा होगा यह भी रस्ता ऐसा ही देख रहा है इधर भी ऐसा ही देख रहा है और फिर इधर भी ऐसा ही देख रहा है तो हम कंफुज नहीं कि इधर साइं ते इसलिए हमन हमने मसाल जलाया लेकिन उससे प्रोब्लम क्या हो गए अंदर ऑक्सिजन की कमी हो गई है और धुआ धुआ जो हो गया जिस विए से हमें खासी होने लेगी तो हमने क्या क्या हमने मसाल को फिलहाल के लिए बंद कर दिया है अंदर थोड़ा चलते हैं अगर कुछ ज्यादा रि पर हमें चलना ही है कि यही रस्ता है कि यह रस्ता है थोड़ा चूटा है अगर्ट ने चलना है इसी से के तरूप कि यह चलना चलना है यह चलना आप देख रहे हैं इसी के डर हमें कितना सार्फ है निदल जैसा यह परक्यूपाइन के निदल से से में शेय बोलते हैं कश्मीरी में से शेय बोलते हैं तो हम Sumi बस इंका ही डर है कि अब है अब हम यहां से रास्ता निंवेरा था हमारे साथ इंडूर भाई मिल गए जो यहां के लोकल्स जाने में help करेंगे वैस तोला सा रस्ता जो है ना complicated है और वैसे आप केव में आये हैं आपके असान रस्ते की उमीद में है क्या यहां से लग रहा है यह नदी के दुनों साइड पत्थर है अब यहां पर जैसे जैसे मागे बढ़ रहे हैं वैसे वैसे रस्ता संक्रा हो रहा है यह सबसे difficult moment है जो यहां से spark क्रॉस कर रहा है मिलकुल सांस लेने में में दिक्कत हो रही है पर ultimately हम इसे क्रॉस करेंगा आगे के तरफ जहां तक जा सकते हैं जाएंगे यह कुछ नहीं करेंगा वो रौस्णी से है ना भागता है यह चमगादर नीचे मत उतरना अगर जगा हो तब उतरना अगे बंद यह बंद है इसे इसको पकुड़ा यह से अधर जग जीट चुके हम देखो कहां पहुंच गए यहां से आगे कोई भी रास्ता नहीं है यहां लेंड है यह लागबागा है इस्वास पहले जो डर रहा था इसे भी हिम्मत आ गए यह नीचे तक आ गया है हम इस केव में इस प्रबैबली सबसे लास्ट पॉइंट तक आ गए है और आगे रस्ता बंद है अब रौस्णी के लिए रौस्णी के लिए एक फ्लेस लाइट दूसरी फ्लेस लाइट मैंने मोवाइल आउन कर रखा है मेरे कैमरे का लाइट ओन है और पत्थर से लग था ना देखा है हमें थोड़ा इन किलो पत्थर का दिखान रखना होगा यह बहुत डेंजरस है और रस्ता देखो तो बिलेब में आगे जो रस्ता है एक फिट या देड़ फिट हम बैट के भी क्रॉस नहीं कर पा रहे हमें मिलकुल लेट जाना पड़ा और फिर लेट कर हमने क्रॉस किय तो एक पाट हमने और फिर लोग किता है रश्ता चायना तक जाता है यह नहीं स्यूंट ऑ और ये खतम हो इजा पर फिर लगबग तीन समझें अनौश भी यह कोई आगे बिगी कुछ ड़ेते चाएं बहु बनाल d affiliate बनेगा थोड़ा रस्ता यहां पर जगह मिल गए यह में पर एक बार खड़े होते हैं अगली बार बैठना पड़ता है आ गया हजा भई चल आजा थोड़ा खिशना पुल रहा है चलो अब लेकर भई यह पत्तर हम हाथ से तोड़ पा रहे हैं देखो कितने सारे कटिक्थर है जो पहाड़ों से हमने तोड़े हाथ से है भाई सांस लेने में थोड़ी दिक्क्त होड़ी ऑक्सिजन के कमी के दिए से बट्ट एड़ेस्ट करना पड़ता है अब कमपेटेबली रस्ता थोड़ा सा पक्तितन हो गया है तो हम आगे के तरफ और जा रहे हैं इव हो एव जहां सकती है। भाई इस केव का सबसे fascinating, dangerous के सकते हो, thrilling बोल सकते हो, ड्रावना बोल सकते हो, वह रस्ता यह है, आपको दीख रहा होगा यहाँ पे, पत्थरों के बनावट देखो कितनी नोकीली पत्थर है, यहाँ से पानी रिसरा है, दिखे आपको, और अब अंदर से होके, यह रस्ता आप होगा पर हम चलेंगा अंदर बाई कैसे करॉल कर रहा है तॉच नहीं तॉच नहीं तॉच नहीं कि वहां में यही एक दिक्कत है एक बार उपर चड़ो दूसरे बार नीचे उत्रो अब यहां से हमोगे आए हैं अब यहां से एक बड़ा सा कमरा दिखे आपको कमरे जैसा पूरा स्ट्रक्चर है चार उतर में घुमा के दिखा दे रहा हूं यह तिवार है यहां है अगे फिर गेट है जो इस गेट से होते हैं हम दूसरे कमरे के तरफ जा रहे हैं और यहां पर आपको विंडोस दीख रहे होंगे आपको पता यह क्या है क्या जो पिछले बुले व अब यह लास्ट यह आप देखो completely रस्ता यहां पर बंद है आगे ना बाएं है ना दाएं कुछ भी नहीं है और उपर इस तरह से पैक है यह कमरा है हमने तीन कमरे देखे इसमें से यह तीसरा कमरा है और यहां पर कुछ लिखावा दिखाई दे रहा होगा अट मिल्स कि कुछ और लोग आयते हमारे से पहले तो हम भी कुछ लिखेंगे हम भी अपनी यादगारी के लिए लिखेंगे टीवीपी लिख दो टीवीपी लिख दो देर वर्जिन पिलेस शॉट में टीवीपी तर लोग याद करेंगे कि इतने दिनों पहले यहां पे कुछ लोग आये थे हमें लगता है हमारा लेस्ट उन में से है जो लकी पीपल से हैं जो यहां तक आए हैं चाना का रस्ता आगे नहीं जाता है एक सब्सक्राइब है हम लास्ट तक पहुंचें और मैं इस वाक तो था इस साथ में लियाकत अली वह भी जुड़ गए और हमारे साथ इन्होंने भी इस केव को देखा तो भाई चाना दिखा क्या नहीं न यह एक मित था जो तुम्हें च मैं भी सोच किया था कि बीना पासपोर्ट के चाना जाऊंगा पर कोई बात नहीं फिर से कभी किसी और के तुरूम कहीं जाएं कशिमीर में कोई ने कोई केव और जरूर होगा तो गाइस आज की वीडियो में इतना ही इस छोटे से कमरे में से हम आप सभी को बाई करते हैं म ना बोलो एक नंबर हो गया है वास तो भाई मैं ये हमारी यादगार के लिए टीवी पिलेस है हम याद रखेंगे इस पल को चलो टीवी बढ़िया देखा वूरूरूरूरूरूरूरू हाँ बैग उठा लेते हैं अपने यहां से थैंक गोड हम लोग बाहर आ गये हैं सेफली और हैपिली सेफली इसलिए कि कुछ वानी हमें है और हैपिली इसलिए कि हमने सारा कुछ एक्स्प्लोर कर लिया बाई बाई